दोस्तों ज्यादातर लोगों को यही लगता है और सोसाइटी में भी इसी बात को लेकर ज्यादातर चर्चा होती रहती है कि जो सामान्य जनरल कैटेगरी के लोग बाग होते हैं ना, उनके बजाय एस सी एस टी वाले लोगों के लिए कानून थोड़ा ज्यादा फेवर करता है। उनके लिए कानून का रवैया थोड़ा अलग होता है क्योंकि उनको S C S T act की पावर्स मिली हुई होती है। मतलब हमें लगता है कई बार कि यार एस सी एस टी वाला लोग बाग है, इससे पंगा नहीं लेना, इससे माथा फोड़ी नहीं करनी, इसको गाली गलौच नहीं देना। मतलब कई बार लगता है ना कि एस सी एस टी वाला लोग बाग कहीं अगर जानबूझकर भी गलती करें तो भी इनसे लड़ाई झगड़ा नहीं करना, क्योंकि ये S C S T act के तहत मुकदमा दर्ज करा देते हैं। ज्यादातर लोग इस बात को लेकर डरते हैं, राइट। लेकिन मैं आपको बता दूं कानून सबके लिए बराबर है, पहली बात तो ये। दूसरी बात, S C S T act को लेकर आज ही हाईकोर्ट ने जो एक फैसला सुनाया ना, वो देखकर आप भी चौंक जाएंगे। अब आपको एस सी एस टी वाले लोगों से डर नहीं लगेगा। वैसे भी डरने की कोई बात नहीं है और जानबूझकर किसी के साथ कभी कोई गलत करना नहीं चाहिए, कभी किसी को अपशब्द नहीं बोलने चाहिए, लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए, राइट। लेकिन कई बार होता है कि ऐसे मामले देखे जाते हैं जहां एस सी एस टी वाला व्यक्ति अगर सामने से अपने को अगर उल्टी सीधी गलत बातें बोल रहा है, हमारे ऊपर अगर लड़ाई झगड़ा करना, सामने से अपने को मार रहा है, तो कोई ऐसा ही खड़ा खड़ा मार थोड़ी ना खाएगा क्या, वो भी तो आगे से उसको लगाएगा सामने से जवाब में, दिखती बात है। तो ऐसे में लोगों को डर लगता है कि यार ये एस सी एस टी वाला है, ये अभी चला जाएगा पुलिस थाने में, एफ I R दर्ज करा देगा, कोर्ट में केस चलेगा, S C S T act का मुकदमा दर्ज हो जाएगा। डरते हैं लोग बाग इस बात को लेकर, लेकिन डरने की कोई जरूरत नहीं है। S C S T act को लेकर कर्नाटक हाईकोर्ट ने कहा कि पब्लिक प्लेस पर जब तक दुर्व्यवहार नहीं हुआ हो तब तक ये कानून ही लागू नहीं होगा। जी हाँ, एक ऐसे ही मामले की सुनवाई करते हुए कर्नाटक हाईकोर्ट ने बहुत ही बड़ा और अहम फैसला सुनाया है। हिस्ट्री में, इतिहास में ये फैसला आगे भी कई सारे केस को सोल्व करने के दौरान उदाहरण के तौर पर लिया जाएगा। कर्नाटक हाईकोर्ट का कहना है कि जब तक पब्लिक प्लेस में एस सी एस टी वाले व्यक्ति के साथ कोई दुर्व्यवहार नहीं हुआ तब तक S C S T act का केस दर्ज होगा ही नहीं। पब्लिक प्लेस बोले तो मान लीजिए roadways bus stand, shopping mall, cinema theatre, railway station, ये जो पब्लिक स्टेशन होते हैं आम मार्केट, बाजार वगैरह में, यहाँ पर अगर कोई किसी एस सी एस टी व्यक्ति को गाली देता है, जाति सूचक अपशब्द बोलता है, तो उस पर एस सी एस टी एक्ट का मुकदमा चलेगा। अदरवाइज एक केस था, एक मामला था, शिकायतकर्ता ने आरोप लगाया था कि एक मकान के बेसमेंट में उसको एक कोलीग्स ने जाति सूचक शब्द से अपमानित किया और वहां उसके दोस्त भी मौजूद थे। लेकिन इस पर कोर्ट ने कहा कि किसी भी मकान में या किसी घर के बेसमेंट में जाति सूचक शब्द कहने से एस सी एस टी का एक्ट नहीं चलेगा, इस एक्ट के तहत केस नहीं चलेगा, मुकदमा दर्ज नहीं होगा, क्योंकि बेसमेंट एक पब्लिक प्लेस नहीं होता है। दो साल पहले का मामला है, साल दो हजार बीस का, जहां रितेश पियास नाम के एक शिकायतकर्ता ने मोहन को एक इमारत के बेसमेंट में जाति सूचक गालियां दी। फिर शिकायतकर्ता ने बयान में कहा कि वहां दूसरे मजदूर भी थे, इन सभी लोगों को इमारत के मालिक जय कुमार आर नायर ने काम पर रखा था। तो ऐसे में दोस्तों दो साल तक इस केस की सुनवाई करने के बाद अभी कर्नाटक हाईकोर्ट के जज एम नाग प्रसन्ना ने कल इस पर फैसला सुना दिया। और इस फैसले के मुताबिक फैसला देते समय जज ने कहा कि बयानों को पढ़ने से दो चीजें पता चली हैं। पहली ये कि इमारत का बेसमेंट कोई पब्लिक प्लेस नहीं होता है और दूसरी बात यह कि वहां शिकायतकर्ता और उनके दोस्त और अन्य कर्मचारी मौजूद थे, कोई आम पब्लिक नहीं थी। जातिवादी शब्दों का इस्तेमाल पब्लिक प्लेस में नहीं किया गया, ऐसे में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति यानी कि एस सी और एस टी का मुकदमा यानी कि एस सी एस टी अधिनियम के तहत मामला दर्ज नहीं हो सकता, क्योंकि इसके लिए एस सी एस टी एक्ट का नियम ही यही है कि किसी को आप पब्लिक प्लेस पर जातिवादी शब्द कह रहे हो, किसी, किसी को पब्लिक प्लेस पर अगर एस सी एस टी वाले व्यक्ति को गाली दे रहे हो ना, तो ही एस सी एस टी का मुकदमा चलेगा। बाकी ऐसे तो हर कोई कह देगा, हर किसी को अगर किसी से दुश्मनी निकालनी है तो वो कोर्ट में एफ I R लगा देगा कि मेरे तीन दोस्तों के सामने इसने मुझे घर पे गालियां दी, मेरे साथ मारपीट की, और दोस्त तो उसके गवाही भी दे देंगे। किसी से दुश्मनी निकालनी तो मतलब ये झूठा मुकदमा भी तो लगा सकता है ना। तो अब यहाँ पर कर्नाटक हाईकोर्ट ने कहा कि पब्लिक प्लेस पर एस सी एस टी वाले व्यक्ति को अगर जाति सूचक शब्द कहे जाते हैं तो ही एस सी एस टी का मुकदमा चलेगा। कोर्ट ने कहा कि धारा तीन सौ तेईस के तहत जो इस पर मामला दर्ज था उसको भी खारिज कर दिया। कर्नाटक हाईकोर्ट का कहना है कि साधारण खरोंच के लिए धारा तीन सौ तेईस नहीं लगाई जा सकती है। और इतना ही नहीं, कर्नाटक हाईकोर्ट से एक और निचली अदालत में भी इसका मामला दायर था, उसको भी खारिज कर दिया। और कोर्ट ने कहा कि इस मामले को आगे बढ़ाने से अदालत का समय बर्बाद होगा। कोर्ट ने कहा कि मामले में पेश किए गए सबूतों में अपराध के मूल तत्व नहीं है और ऐसे में इस मामले को यहीं खत्म कर दिया गया और इस मामले के सभी विपक्षी और पक्षी लोगों को बरी कर दिया गया। तो कुल मिलाकर के कर्नाटक हाईकोर्ट के इस फैसले का सिंपल वन लाइन में कंक्लूजन आप समझ गए होंगे कि किसी एस सी एस टी वाले व्यक्ति को आप पब्लिक प्लेस पर जाति सूचक शब्द या कोई गाली गलौच नहीं दे सकते, उसके साथ लड़ाई मारपीट नहीं कर सकते हैं। वैसे बिना पब्लिक प्लेस पर भी नहीं करना चाहिए, मेरे कहने का मतलब ये नहीं है आप इसका गलत इंटेंशन मत समझ लेना, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया पर हर कुछ ही चीजें ज्यादा वायरल हो जाती हैं। अभी हाल ही में नूपुर शर्मा का मामला बना था। मैं एजुकेशन पर्पज से आपको ये बात समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मेरा मकसद किसी भी एस सी एस टी वाले व्यक्ति को हर्ट नहीं करना या किसी जनरल कैटेगरी वाले व्यक्ति को सपोर्ट नहीं करना, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। उम्मीद है छोटी सी न्यूज अपडेट इन्फॉर्मेशन आपको जरूर जानने मिली होगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना, हमारे चैनल dls news को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। और भी अगर आप लोग कानून से संबंधित वीडियोस dls news पर देखना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत।